डेली कनेडियन न्यूस बुलेटन इन हिंदी एंद उर्दू, अउनली अट्टैक टीवी कैनाडा में विफाकी इंतखाबात में चन्डोस बाकी लिबरल्स का रोस्टर ना मुकमल एंड्रियो शेयर का हुकूमत में आकर SNC लविलियन मौमले की तहकीका का बादा NDP का इक्तिदार में आकर पांच लाक नए घर तामीर करने का ऐलान कैप्स की जौनिब से माफी मांगने पर खुशी हुई मैक्सिम बेर्नियर अमरीका अमन मुजाकरात शुरू नहीं करता तो जौन के लिए तयार है तालिपार अमी की सदर को औहदे से हटाने के लिए मुश्किल आएनी मराहल से गुजरना होगा माहिरीन हैड नाइस आपने जौनी खबरों के तफसील शामल करेंगे इस चौर्ट ब्रेक के बाद झालव मुश्किल थार्ट करेंगे तालव मुश्किल are you concerned about your future we invite you to consider option canada I'm a former cable education officer and a senior case analyst and observe the Canadian government for 16 years I provide accurate assessment on every case and I'll be happy to assist you in making canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once, do it right. Welcome back. Canada से खबर शामल करेंगे आपको बताएं, कैनदा में वफाकी इंतखाबात में चंड रोज ही बाकी रह गए हैं. जबके लिबरल पार्टी की जानिप से मुल्क भर की तमाम 338 सीटों के हवाले से नामजदगी का रोस्टर ताहाल नामुकमल है. मजीच वानते हैं सिपोर्ट में. कैनदा में वफाकी इंतखाबात में चंड रोज ही बाकी रह गए हैं जबके लिबरल पार्टी की जानिप से मुल्क भर की तमाम 338 सीटों के हवाले से नामजदगी का रोस्टर ताहाल नामुकमल है. उमीदबारों के पास इस हवाले से पीर को दोपहर दो बज़े तक का वक्त है. एलेक्शन कैनड़ा की नमाइंदा का कहना है कि हम उमीदबारों को मश्वरा देते हैं कि आखरी लमे तक इंतजार ना करें. ऐसा करने पर अगर कोई गलती करता है तो उसे सही करने से पहले डैडलाइन से गुज़र चुके होती है. अब तक ग्रीन पार्टी, कंजबेटिफ और नडीपी सब कहते हैं कि उनके पास एकिस अक्तूबर को इंतखाबारों के मुकमल से लीट है. कैनेडा की पीपल्स पार्टी ऑफ कैनेडा की जौनिफ से कहा गया है कि पार्टी की जौनिफ से 325 अमीदवारों की तौसी की गई थी. अब तक ग्रीन पार्टी, कंजबेटिफ और नडीपी सब कहते हैं कि उनके पास एकिस सक्तूबर को इंतखाबात में हिस्सा लेने के लिए तैयार उमीदवारों की मुकमल से लेट है. कैनیड़ा की पीपल्स पार्टी ऑफ कैनیड़ा की जौनिफ से कहा गया है कि पार्टी की जौनिफ से 325 अमीदवारों की तौसी की गई थी. इदर लिबरल्स का कहना है कि उनके पास 336 उमीदवारों की तस्दीक हो गई है जब के उन में से मुकम्मक सरेटना होने के बारे में पूछा गया तो लिबरल रानुमा जस्टिन ट्रोडों ने सिर्फ इतना ही कहा कि एक किस अक्तूबर को कैनरे के सामने 338 गहर मामूली करेगी ये एक तारीखी एकदान होगा मसी जानेंगे इस रिपोर्ट में कैनड़ा की कंसरवेटिव पार्टी के रहनुमा इंडियो शेयर की जालब से उनके सियासी हरीफ कैनड़ा के वजीर आजम जस्टिन ट्रोडो एक बार फिर शदी तनकीद का निश्याना बने एक तक वाले से एसनसी लाविलियन मौमले को उठाया जिसके सबब माजी में ट्रोडो को खासी मुश्किलात का सामना करना पड़ा था ट्रोडो ने अमरीका में मौाखसे और बरतानिया में ब्रिसिट जैसे मौमलात को शेयर से जोड़ते हुए कहा कि वो कैनड़ा में खौफ की सि जर्माना फेल से आगाह करेगी ये एक तारीखी एकडाम होगा एंड़ी पी राहनुमा जगमीद सिंग का कहना है कि अगर वो मौन्तखिब हो जाते हैं तो किराया अदा करने वाले खानदानों को सालाना पांच हजार डॉलर तक की छूट देंगे मजीद एहवाल इस रिप कोशिश कर रही है सिंग ने इस दोरान एंडी पी के सस्ती रहाईश के प्रोग्राम की मजीद अगाह किया जिसमें उनका कहना है कि अगर वो मौन्तखिब हो जाते हैं तो किराया अदा करने वाले खानदानों को सालाना पांच हजार डॉलर तकी छूट देंगे उन्हों ने दोहराया कि नई डेमोकरेटिक हकुमत अगली दिहाई में मुल्क भर में पांच लाग नए सस्ते मकाना तामीर करेगी लेकिन उन्हों ने कहा कि चुके लोगों को फॉरन मदद की जरूरत है इसलिए एंडी पी तकरीबन पांच लाग खानदानों के लिए किराया पर सबसी साथ होती हैं कुछ बात करेंगे पीपल्स पार्टी ऑफ कैनिड़ा के सरवरा मैकसिम बर्नेयर का कहना है कि मतनासा टुइट्स करने वाले उमीदवार की जानिप से माफी मांगने पर उन्हें खोशी हुई बर्नेयर ने कहा कि हर कोई गलती कर सकता है सबसे हम बात उसे तसल पार्लिमाना और ट्रांसफोबिक टुइट्स शाया होने के बावजूद एसक से एलेक्शन लडने वाले पीपी सी उमीदवार बिल कैपस में अपने पार्लिमानी दोर चारी रखेंगे मार्च में कैपस की कुछ टुइट्स में शायी अफरीकी और कैरबियन नसल के अफरास से मुतालिक दक्यानूसी रोजानात के हवाले शामल थे दीगर टुइट्स में उन्होंने सोमाली मुलाजिम का हवाला देते नसली बरतरी के खैलात का इसहार किया था अगर चप्त दाई तुइट्स ने उन टुइट्स की तरदीद करते हुए इंकार किया कि मुम्किन है कि किसी ने उसका अकाउंट हैक कर लिया हो लेकिन बाद में उन्होंने टीवी चैनल को इंटर्वियू देते हुए टुइट्स की तस्दीक कर दी मुझे यकीन है कि तमाम लोगों कोई अकसा तोर पर इज़त दी जानी चाहिए और हमारे मौश में नसल परस्ती का कोई मुकाम नहीं है मैंने किसी भी रिमार्क्स पर मौजरत की है जो सियाको सबाक से हट कर की गई है और किसी की नराज़गी का सबब बना बर्नेयर का कहना है कि कैपस की जानिब से मौफी मांगने पर उन्हें खुशी हुई बर्नेयर का कहना था कि हर कोई गलती कर सकता है सबसे हम बात उसे तस्लीम करना होती है बरनेर के कहना था कि उनकी मौफिके बाद उनसे गुफटगू के बाद कैपस उनकी जमात के रुकुन है क्यूंके वो हमारी जमात की एकदार की पासदारी करते हैं और ये सबसे हम बात है उनका कहना था कि उनकी जमात उमीदवार का बैक गराउंड चेक करती है अमरीका से खबर शामल करेंगे आगको बताएं अमरीका की जानिब से अगवान अमन अमल मुजाकरात का और सलसला मनसुख किये जाने के बाद तालिबान ने खबरदार किया है कि अगर वाशिंटन अमन के मुकाबल में जंग को तरजी देता है तो फिर तालिबान भी जंग के लिए तयार हैं दोहा में तालुबान के तर्जमान महम्मद सुहिल शौहीन ने अगवानिस्तान की आवाम को इंतखाबी मोहिम और वोटिंग से दूर रहने की हिदायत करते हुए हमलों का इंदिया दिया गैर मुलकी नश्याती अधारे को इंटर्वियू देते हुए उन्हो सुहिल शौहीन ने वाज़ किया कि अवगानिस्तान में तर्जी हकूमत का फैसला अवाम करेंगे और हम भी उनके फैसले को तस्लीम करने के बाबंद होंगे लेकिन ये सिर्फ इस सूरत में मुम्किन होगा जब गैर मुलकी पौजियों का तसलुत खतम होगा एक सवाल पर सुहिल शौहीन ने जवाब दिया कि अवगान अमन अमल से मुतालिक तमाम अमूर हत्मी शकल इक्तियार कर गए थे और इस जमन में मुहाइदे की नकूल तीन फरिकीन, खतर हुकूमत, अमरीका और हमारे पास थी वाज़ रहे कि अवगान अमन अमल मुजाकरा कागास किया जाना था। वाज़ रहे कि अगर ये मुहाइदा हो जाता तो ममकिना दोर पर अमरीका अगवान से अपने फौजियों को बतद्रीज वापिस बुलाने का लाहे अमल तैय करता। जबके तालिबान की चानिब से ये जमानत शामल हुई थी कि अगवान अगवान में उन्हों ने तालिबान के एक हमले में अमरीकी फौजी समेट 12 फराद की हलाकत पर ये मुजाकरात मनसूख कर दिये थे। कुछ बात करेंगे अमरीकी एवान नमाइंदिगान की स्पीकर नैंसी पिलोसी की तरफ से सदर डॉनल्ड टरम्प के मौखशे के लिए अमरीकर आने के एलान के हवाले से आईनी माहिरीन का कहना है कि अमरीकी सदर को ओधे से हटाने के लिए मुज़किल आईनी मराहल से गुजरना होगा जो बजाहर मुमकिन नजर नहीं आ रहा। मैतमाद नहीं लाई जा सकती उन्हें सिर्फ मौखशे के जरिये ही ओधे से हटाएं जा सकता है जिसके लिए जरूरी है कि सदर पर संगीन नौयत के लजामात हो जिन में जिसमानी और दिमाही आरज़ा संगीन माली बेजाब्तगीयों बदन्वानियों या गद्दारी जैस लाई फर्द ज्जून भी तयार करता है जब सैनेट में ये मौखशे के जाता है तो ये नीम अदालती कारवाई की शकल अखियार कर लेता है और मौखशे के हवाले सैनेट के जो इजलास होते हैं उनकी सदारत अमरीकी सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्डिस करते हैं मौखश कि सैनेट इजलासों को अदालती तर्स पर चलाया जाता है और दोनों तरफ से दलाइल और सुबूत पेश किये जाते हैं अगर आवाने नुमाइंदिकान की तरफ से लगा अगर जामात दुरूस पाए जाएं तो फिर सैनेट दो तहाई एक सरियत से सदर के खलाफ मौखजे क की तहरीक मनजूर कर सकता है जिसके नतीजे में सदर अपने उहुदे से फारिख हो जाता है आज तक किसी अमरीकी सदर को मौखजे के जरीए घर नहीं बेजा गया एक अमरीकी सदर जॉनसन के खलाफ मौखजे की तहरीक आई थी और उन्होंने कारवाई से पहले ही अपने तो इसे स्तीफा दे दिया था इसके साथ ये टाइक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही मजीद ख़बरों और अपडेट्स के लिए देखते रहे टाइक टीवी Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu, only at TAC TV